Morning students, this is your maths period. Chapter number second addition हमने स्टार्ट किया हुआ है, उसी को ही हम कंटिन्यू कर रहे हैं। एक्सरसाइज टू बी का जो क्वेश्चन नंबर सेकंड है, solve these sums in your notebook. हमें ये सम्स अपनी नोटबुक में सॉल्व करने हैं। ओके, ए पार्ट है सिक्स थाउजेंड में ऐड करना आपको वन थाउजेंड को, सिक्स थाउजेंड में ऐड करना आपको वन थाउजेंड को, सिक्स थाउजेंड में ऐड करना है वन थाउजेंड को। कैसे ऐड करेंगे? सबसे पहले लिखो ones tens hundred thousand, ones tens hundred thousand. अब यहाँ ये थाउजेंड तक गई है ना दोनों, ones tens hundred thousand. Ones digit पहले एक डिजिट उठा लो, वंस डिजिट क्या पहले कोई भी एक डिजिट उठा लो और क्या कर लो ऐड। वंस डिजिट क्या है ज़ीरो, टेंस डिजिट क्या है ज़ीरो, हंड्रेड डिजिट क्या है ज़ीरो, थाउजेंड डिजिट क्या है सिक्स। अब ये ले लो, ones digit zero, tens digit zero, hundred digit zero, thousand digit one. Zero में ज़ीरो प्लस करोगे ज़ीरो, ज़ीरो में ज़ीरो प्लस करोगे ज़ीरो, ज़ीरो में ज़ीरो प्लस करोगे ज़ीरो, सिक्स और वन सेवन। बी पार्ट देखो, मैं आपको ये करा देती हूँ। Three thousand four hundred twenty five लिखते हैं, three thousand four hundred twenty five plus three thousand three hundred thirteen. First of all इसके ऊपर भी लिखो ones tens hundred thousand, ones tens hundred thousand, ones tens hundred thousand. Five digit है वंस, टेंस में है टू, हंड्रेड में है फोर, थाउजेंड में थ्री। पहले ये डिजिट पूरी लिख लो। अब ये वाले थ्री है वंस में, टेंस में वन, हंड्रेड में थ्री, थाउजेंड में थ्री। कर दो प्लस इसको। फाइव और थ्री, फाइव में थ्री प्लस करो एट, टू और one three, four plus three seven, three plus three six. Four तो है, उसमें थ्री और प्लस कर दो, वन टू थ्री, फोर तो है, फाइव सिक्स सेवन, इस तरह से। अब सी पार्ट मैं ये करा देती हूँ आपको थ्री डिजिट में से एक पार्ट, ये करते हैं। Three thousand seven hundred twenty seven plus two thousand one hundred sixty two plus two thousand. Three digit है ये, थ्री नंबर्स हैं, ones tens hundred thousand, ones tens hundred thousand, ones tens hundred thousand, ones tens hundred thousand. पहले इसको उठाओ, सेवन टू सेवन थ्री, फिर इसको उठाओ टू सिक्स वन टू, फिर इसको उठाओ ज़ीरो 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 टू, करो प्लस। सेवन में टू प्लस करोगे, ये ज़ीरो नहीं है, वन साइज को ऐड नहीं करना। सेवन में टू प्लस करोगे नाइन, नाइन में ज़ीरो प्लस करोगे तो नाइन ही आएगा। Two plus six eight, eight में ज़ीरो प्लस करोगे एट ही आएगा। सेवन और वन एट, एट में ज़ीरो प्लस करोगे तो एट ही आएगा। Three plus two five, five और टू सेवन। इसी तरह से आपको बस डिजिट लिखनी है, नंबर लिखने हैं, उनके ऊपर ही ones tens hundred thousand place value mention करनी है और वंस के नीचे वंस वाली डिजिट, टेंस में टेंस वाली, हंड्रेड वाले कॉलम में हंड्रेड वाली, थाउजेंड वाले कॉलम में थाउजेंड वाली, एंड में ऐड कर देना। ये आपकी एक्सरसाइज टू बी है जो आपको फिर नोटबुक में करनी है और रफ नोटबुक में प्रैक्टिस करनी है। कोई भी क्वेरी हो, डाउट हो तो क्लियर कर लेना। Thank you, have a nice day.